नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, JRF hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई दो पढ़ रहे हैं और इसमें हमने रीतिकाल को लगभग समाप्त कर लिया था, लेकिन इसके अलावा रीतिकाल की कुछ अन्य प्रवृत्तियां और अन्य जो कवि हैं उनके बारे में discuss करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा कि रीतिकाल से प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है, Ritikalin krishan kavi कौन है या Ritikalin ram kavi, राम कवि कौन है। इस तरीके से भी प्रश्न कई बार पूछे जाते हैं और रचना भी पूछी जा सकती है कि कौन सी रचना रीतिकाल की वीरतापरक है या फिर आपकी अन्य प्रवृत्ति जिसमें हो रीतिकाल से, रीतिकाल के अलावा। तो इस तरीके की जो रचनाएं हैं, इस तरीके के जो कवि हैं, कई बार इनसे प्रश्न पूछने की संभावना रहती है Ugc net की परीक्षा में, तो ऐसे प्रश्नों के लिए भी हमें तैयार रहना चाहिए। तो आज का हमारा ये जो लेक्चर है पूरा का पूरा जो रीतिकालीन अन्य प्रवृत्तियां हैं और अन्य जो कवि हैं उनके बारे में हम आज देखेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, और सबसे पहले हम जान लेते हैं कि रीतिकालीन अन्य जो प्रवृत्तियां और कवि क्या-क्या चीज़ें उसमें शामिल हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए, रीतिकालीन तीन धाराओं से अलग जो काव्य है उसे रीति इत्र काव्य कहा जाता है। तो देखिए, जब हम भक्तिकाल के बारे में पढ़ रहे थे तो वहाँ पर भी हमने भक्तिकाल के अंतर्गत जो चार भागों में तो विभक्त किया गया था भक्तिकाल को, लेकिन उसके अलावा अन्य तरीके की रचनाएं भी भक्तिकाल में भी रची गई थी। जैसे आपकी नीति परक वहाँ पर भी थी, वीरता परक वहाँ पर भी थी, है ना, और भक्तिकालीन रचनाएं तो वहाँ पर रची ही जा रही थी। तो दरबारी काव्य वहाँ पर रचा गया था। ये जो सारी चीज़ें हमने भक्तिकाल में पढ़ी थी, तो ठीक इसी तरीके की जो अन्य प्रवृत्तियां हैं रीतिकाल से हटकर, जो रीति सिद्ध, रीतिवध और रीति मुक्त तीन धाराएं तो थी ही थी, लेकिन इसके अलावा जो अन्य रचनाएं रची गई उसे नाम दिया गया था रीति इत्र काव्य या फिर रीतिकालीन अन्य जो कविताएं या काव्य रचनाएं थी वो नाम दिया जा सकता है। तो इस काव्य को मेनली दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। पहले को नाम यहाँ पर भी देखिए क्या है, दरबारी काव्य ही दिया गया है, और दूसरा जो काव्य आता है यह है गैर दरबारी काव्य। तो यहाँ पर रीति इत्र जो दरबारी काव्य है उसको वीर काव्य, जो दरबारी काव्य है देखिए उसको क्या नाम दिया गया है, वीर काव्य। और जो दूसरा जो गैर दरबारी काव्य है देखिए उसको नीति और भक्ति काव्य में रखा जाता है। तो देखिए दो तरीके की अन्य रचनाएं रची गई, एक एक को रखा गया दरबारी के अंतर्गत, दूसरी को रखा गया गैर दरबारी काव्य के अंतर्गत। तो कुल मिला के ये तीन तरीके से मानी जा सकती है, क्योंकि जो गैर दरबारी काव्य था उसको दो भागों में आगे विभाजित कर दिया है, नीति काव्य और भक्ति काव्य में। ठीक है, तो कुल मिला के तीन ये हो गए, वीर काव्य, नीति काव्य और भक्ति काव्य। तो ये तीन अलग तरीके से रचनाएं रची गई रीतिकाल में। और भक्ति काल देखिए हमने पहले भी पढ़ा था कि भक्ति काल मेनली कितने प्रकार हैं, उसको आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने चार भागों में विभाजित किया है। सबसे पहले संत काव्य, जिसको निर्गुण ज्ञान मार्गी भी कहते हैं। दूसरा आपका सूफी काव्य, जिसको निर्गुण प्रेमाश्रय या प्रेमाख्यानक काव्य के नाम से भी जाना जाता है। फिर राम काव्य और चौथा इसमें आता है आपका कृष्ण काव्य। तो इस तरीके की रचनाएं रची गई रीतिकाल में और इसीलिए इनको अन्य जो प्रवृत्तियों के अंतर्गत रखा गया है। तो देखिए ये रचनाएं क्यों रची गई हैं, क्योंकि कोई भी काल विशेष या कोई भी प्रवृत्ति एक साथ खत्म नहीं होती है। तो आप देखेंगे कि रीतिकाल के कुछ एक चीज़ें आपको आधुनिक काल में देखने को मिल जाएंगी, ठीक वैसी ही चीज़ें जो भक्ति काल की चीज़ें थी वो रीतिकाल में भी देखने को मिलती हैं। तो इसी के चलते वीर काव्य, नीति काव्य और भक्ति काव्य की जो प्रवृत्तियां हैं वो हमें रीतिकाल में भी देखने को मिलती हैं। आइए अब हम विस्तार से देख लेते हैं कि इन चीज़ों में कि क्या-क्या चीज़ें सबसे पहले आती हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इसमें वीर काव्य। तो देखिए वीर काव्य की अगर बात की जाए तो Ritikalin veer kavya जो है वो विशुद्ध वीर काव्य कहा जा सकता है। तो देखिए इसको विशुद्ध वीर काव्य क्यों कहा जा सकता है, क्योंकि इसमें श्रृंगारिकता श्रृंगारिकता जो है उसका पुट न के बराबर मिलता है। हालांकि जो रीतिकाल है पूरा का पूरा क्या है देखिए वो है आपका श्रृंगारिक काव्य, ठीक है, या इसी के चलते इसको क्या कहा जाता है, श्रृंगार काल के नाम से भी अभिहित किया जाता है। लेकिन जो वीर काव्य की रचना रीतिकाल में हुई है वो क्या है, वो एक तरीके से विशुद्ध वीर काव्य है, उसमें श्रृंगारिकता जरा भी नहीं है। इसलिए इसको कहा गया है कि जो रीतिकाल में वीर काव्य लिखा गया वो कंप्लीटली फिर वीर काव्य ही था, उसमें दूसरी चीज़ें नहीं रखी गई थी, ठीक है। और वीर काव्य की यह जो धारा थी यह दरबार से जुड़ी हुई है, परंतु यह दरबार जो है मुगल शासन के विरुद्ध लड़ने वाले जो संघर्षशील राजाएं हैं उनका है, ठीक है। अतः जो दरबार से जुड़ने के बाद भी कविता का मिजाज खराब नहीं है, ठीक है। यह धारा वीर काव्य की है और इसके जो प्रमुख कवि माने जाते हैं देखिए वीर काव्य के, वो हैं भूषण, पद्माकर, सूदन, खुमान, जोधराज और गुरु गोविंद सिंह इत्यादि। तो ये जो मेन वीर काव्य के रचनाकार माने जाते हैं, है ना। तो इनमें से जो प्रमुख नाम देखिए भूषण, पद्माकर, तो इनके बारे में हमने विस्तार से पहले पढ़ लिया था। आज हम जो इसके अन्य जो प्रमुख कवि हैं उनकी जो रचनाएं हैं उसके बारे में यहाँ पर discuss करेंगे, ठीक है। नीचे ये कहते हैं देखिए रीतिकालीन काव्य में राजाओं की अतिशयोक्तिपूर्ण प्रशंसा के साथ साथ देशभक्ति का गौरव भी दिखाई पड़ता है। तो देखिए जो Ritikalin veer kavya है उसमें राजाओं की जो अतिशय जो प्रशंसा है, जो अधिक प्रशंसा करते थे, अतिशयोक्तिपूर्ण तरीके से जो प्रशंसा की जाती थी राजा की, उसके साथ साथ इन्होंने क्या किया, इसमें जो वीर काव्य लिख रहे थे उन्होंने देशभक्ति का गौरव भी स्पष्ट दिखाया है, ठीक है, रीतिकाल में। तो इसमें जो सबसे पहला नाम ये एक बार फिर से जो भूषण हुए हैं देखिए उनको कहा जाता है कि वो एकमात्र हैं वैसे, लेकिन अन्य जो कवि हैं वीर काव्य जिसने लिखा है उन्होंने भी कहीं ना कहीं देशभक्ति परक जो चीज़ें उसमें रखी हुई हैं। तो इसीलिए ये कहा गया है कि उन्होंने न सिर्फ राजाओं की प्रशंसा की बल्कि देशभक्ति के लिए भी उन्होंने कुछ न कुछ चीज़ें लिखी।
ठीक है, तो जो Ritikalin veer kavya है देखिए इसको ये कहा जाता है कि ये रासो काव्य की अपेक्षा अत्यधिक प्रामाणिक है, क्योंकि आपने देखा होगा जितने भी रासो ग्रंथ हैं उनकी प्रामाणिकता कहीं ना कहीं संदिग्ध है, लेकिन जो वीर काव्य रीतिकाल में लिखा गया वो रीतिकाल का जो काव्य है वो वीर काव्य से जो आपका रासो काव्य है उससे अधिक प्रामाणिक माना जाता है और इसमें तत्कालीन इतिहास क्या माना जाता है कि वो सुरक्षित है। ठीक है, अगर हम बात करें देखिए जो प्रमुख कवि हुए हैं वो हैं आपके सबसे पहले जो दो नाम हैं वो हमने पहले discuss कर लिए थे, भूषण और पद्माकर। तो भूषण की जो दो रचनाएं मानी जाती हैं इसके अंतर्गत, एक तो आपकी छत्रसाल दशक है और दूसरा आपका शिवा बावनी। तो शिवा बावनी और छत्रसाल दशक ये दो रचनाएं मानी जाती हैं भूषण की। और पद्माकर की जो हिम्मत बहादुर बिरुदावली है, देखिए जो हिम्मत बहादुर राजा के लिए उन्होंने लिखी थी, ठीक है, तो ये रचनाएं मानी जाती हैं जो प्रमुख वीर रसात्मक रचनाएं मानी जाती हैं। लेकिन इसके अलावा जो अन्य रचनाएं हैं देखिए वो कौन-कौन सी हैं आपके रीतिकालीन वीर काव्य के अंतर्गत। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले छत्र प्रकाश है, ये प्रबंध काव्य है। ठीक है, तो छत्र प्रकाश किसने लिखा था देखिए लाल कवि ने लिखा था और लाल कवि के बारे में भी हमने discuss कर लिया था कि इनको गोरेलाल के नाम से जाना जाता था और छत्र प्रकाश इनकी महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। ठीक है, दूसरे हैं देखिए सुजान चरित जो ग्रंथ है ये भी प्रबंध काव्य है और इसको लिखा है सूदन ने। ठीक है, तो सूदन ने क्या लिखा था, सुजान चरित। फिर आता है आपका हमीर रासो और ये जोधराज ने लिखा है। अगर हम रासो काव्य में देखें तो वहाँ पर हमीर रासो किसने लिखी थी, शारंगधर का हमीर रासो है। ठीक है, लेकिन ये वाला हमीर रासो किसने लिखा है, ये लिखा है जोधराज जी ने। ठीक है, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। अगर रीतिकालीन आपको हमीर रासो पूछा जाए तो वो जोधराज ने लिखा है। अगर आपको पूछा जाए कि आदिकालीन जो हमीर रासो है वो किसकी रचना है, वो शारंगधर की रचना है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए नृसिंह चरित्र, तो ये लक्ष्मण शतक, दो रचनाएं लिखी हैं देखिए, ये खुमान मान की रचनाएं हैं। तो नृसिंह चरित्र और लक्ष्मण शतक ये दो रचनाएं लिखी हैं खुमान मान ने, ये भी आपकी वीर काव्यात्मक रचनाएं हैं। फिर सूर छतीसी और वीर विनोद ये लिखी है आपके बांकी बांकीदास ने। ठीक है, तो ये दो रचनाएं किसकी हैं, ये हैं बांकीदास की। तो ये थी वीर काव्य के अंतर्गत आने वाली प्रमुख रचनाएं और वीर काव्य के से रिलेटेड जो भी चीज़ें महत्वपूर्ण थी वो लगभग लगभग इतनी ही हैं जिनको जिनका वर्णन हमें अपने इतिहास की पुस्तकों में मिलता है या जो दूसरी पुस्तकें हैं वहाँ से हमें ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो इसके साथ ही साथ देखिए रीतिकाल के बारे में ये भी कहा जा सकता है कि जो Ritikalin veer kavya में राजाओं की जो कीर्ति थी, गाथाओं की जो अतिरंजित वर्णन के साथ साथ देशभक्ति का गौरव हमें स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है। ये चीज़ सही साबित हुई है इन सब रचनाओं को देखने के बाद। ठीक है, तो ये था Ritikalin veer kavya. अब हम देख लेते हैं रीतिकाल में जो अन्य रचनाएं रची गई। तो दूसरा इसमें महत्वपूर्ण जो नाम आता है देखिए वो है आपका नीति काव्य। तो नीति काव्य क्या होता है ये भी हम पीछे वाले लेक्चर में जब हम भक्तिकाल के अंतर्गत भक्तिकालीन जो अन्य प्रवृत्तियां पढ़ रहे थे वहां पर हमने नीति काव्य के बारे में पूछा पढ़ा था कि नीति काव्य से सिंपल सा मतलब है जिसमें नीति, धर्म, उपदेश इस तरह के या ज्ञान की बात कही गई हो, वही आपका काव्य क्या है, नीति काव्य है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है कि जो नीति कथन भक्तिकाल में धर्म से जुड़े होते थे और कविता में आते थे, रीतिकाल में आकर वह नीति काव्य प्रथम बार स्वतंत्र रूप में आया। तो देखिए आपने जब भक्तिकाल में ये चीज़ पढ़ी थी कि भक्तिकाल की बहुत सारी रचनाएं ऐसी थी जो कंप्लीटली या पूर्णतः ये कह सकते हैं कि वो नीति की नहीं थी, लेकिन कुछ ना कुछ चीज़ें उसमें क्या थी, नीति से संबंधित थे। चाहे आपके रामचरितमानस हो, चाहे आपका जायसी का पद्मावत हो, उसमें कहीं ना कहीं नीति की कुछ एक चीज़ें कही थी, लेकिन ये कंप्लीटली नीति की नहीं थी। लेकिन भक्तिकाल से आगे बढ़कर रीतिकाल में क्या हुआ कि ये स्वतंत्र रूप में आपका नीति काव्य आने लग गया कि कंप्लीट इसको माना गया कि वो नीति ग्रंथ ही हैं। ठीक है, तो प्रमुख जो नीति कवि और उनकी रचनाएं हुई हैं देखिए इसमें जो पहला सबसे बड़ा नाम आता है वो है गिरिधर कविराय। तो गिरिधर कविराय ने क्या लिखा है, स्फुट कुंडलियां लिखा है। और इनके संबंध में यहाँ पर देखिए अंबा प्रसाद सुमन क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि व्यवहार और नीति से संबंध कुंडलियां लिखकर गिरिधर कविराय कविराय ने जितनी अधिक प्रसिद्धि प्राप्त की है उतनी प्रसिद्धि रीतिकाल का अन्य कोई नीतिकार नहीं पा सका। ठीक है, तो ये बात कौन मानते हैं, अंबा प्रसाद सुमन मानते हैं गिरिधर कविराय के संबंध में कि इन्होंने सबसे ज़्यादा क्या लिखा है, कुंडलियां लिखकर इन्होंने प्रसिद्धि हासिल की व्यवहार और नीति से संबंधित जो कुंडलियां इन्होंने लिखी है। तो ये सबसे श्रेष्ठ नीतिकार या नीति काव्यात्मक कवि माने जाते हैं आपके रीतिकालीन। ठीक है, और इनकी रचनाएं किस शीर्षक से मानी जाती हैं, स्फुट कुंडलियां। दूसरे जो कवि हुए हैं देखिए हैं सुमन। तो समन समन ने भी स्फुट दोहा और पिंगल काव्य भूषण दो इनकी रचनाएं मिलती हैं, ये इनकी प्रमुख रचनाएं मानी जाती हैं। बैताल ने भी स्फुट जो कुंडलियां हैं वही लिखी हैं और इनकी जितनी भी कुंडलियां हैं और इनकी रचना इन्होंने विक्रम को संबोधित करते हुए कही हैं। तो आपने देखा होगा विक्रम और बैताल की जो कहानी आती भी थी सीरियल में, तो वो यही चीज़ है कि इन्होंने मैक्सिमम अपनी कुंडलियां लिखी है विक्रम को संबोधित करते हुए। ठीक है, फिर आते हैं दीनदयाल गिरी और इनकी जो रचना है देखिए विश्वनाथ नवरत्न 1822 में, दृष्टांत तरंगिणी ठीक है, और फिर आपका अनुराग बांस, अनुराग बाग, फिर वैराग्य दिनेश और अन्योक्ति कल्पद्रुम। तो सारी की सारी सीक्वेंस वाइज मैंने रख दी है यहाँ पर। तो ये थी दीनदयाल गिरी की प्रमुख रचनाएं जो किसके अंतर्गत आती हैं, नीति काव्य के अंतर्गत मानी जाती हैं। तो फिलहाल ये जो महत्वपूर्ण नीति कवि माने जाते हैं रीतिकालीन, वो यही थे। इसके अलावा वृंद सतसई आपने पढ़ा, हमने पहले भी लेक्चर में जो रीतिकाल से संबंधित हम कर रहे थे, तो वृंद सतसई के बारे में हमने पूरे अच्छे तरीके से पढ़ लिया था कि जो वृंद की वृंद सतसई है वो भी क्या है, नीति परख जो इनकी रचना मानी जाती है। ठीक है, तो आप चाहें तो उसको भी इसमें शामिल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसीलिए नहीं रखा था उस चीज़ को क्योंकि वो हम पहले ही discuss कर चुके हैं। और इसके अलावा जो वृंद की जो भाव पंचाशिका, बारहमासा इत्यादि रचनाएं हैं, श्रृंगार शिक्षा है, वो भी क्या है, वो नीति परक इनकी रचनाएं मानी जाती हैं। तो ये थे नीति काव्य और वीर काव्य। अब हम बात कर लेते हैं जो रीतिकालीन आपका भक्ति काव्य था उसके बारे में जान लेते हैं। भक्तिकाल को चार भागों में विभाजित किया गया है, ये हम सब जानते हैं। सबसे पहले भक्तिकाल का जो भक्ति काव्य का जो संत काव्य है, देखिए चार धाराओं में जो सबसे पहला नाम आता है उसके बारे में देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए संत काव्य बोलते हैं कि रीतिकाल में संत काव्य धारा को आगे बढ़ाने का कार्य जिन संतों ने किया उनका और उनकी रचनाओं का विवरण इस प्रकार से है। तो जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि जो एक प्रवृत्ति होती है वो कभी समय विशेष पर ख़त्म नहीं होती है, वो उस समय के बाद भी चलती रहती है। हालांकि हमने समय सीमा में रीतिकाल भक्तिकाल को बांध तो दिया, लेकिन रीतिकाल से आगे बढ़कर सॉरी भक्तिकाल से आगे बढ़कर रीतिकाल में भी भक्तिमयी जो रचनाएं हैं वो रची जाने लगी, जिसमें सबसे पहले अगर हम संत काव्य की बात करें तो प्रमुख जो संत कवि हैं देखिए वो कौन कौन से हैं। यहाँ पर हमने दरिया साहब रख दिया है, जगजीवन दास और चरणदास, शिवनारायण, तुलसी साहब, जो पांच प्रमुख माने जाते हैं भक्ति काल के अंतर्गत जो संत काव्य धारा है उसके ये प्रमुख कवि माने जाते हैं। तो यहाँ पर इनकी रचनाएं सिंपल मैंने रख दी हैं कि ज्ञान दीपक और दरिया सागर हैं दरिया साहब की, जगजीवन दास तो इनका जो प्रथम ग्रंथ रचना है, फिर ज्ञान प्रकाश है, शब्द सागर है। आप चाहें तो इस वीडियो को पॉज करके इन चीज़ों को देख सकते हैं। मेनली जो चीज़ें थी वो मैंने आपके बीच में बता दी हैं कि ये जो संत काव्य धारा के अंतर्गत आने वाले प्रमुख कवि हैं। आगे हम देखेंगे इनके बारे में जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको हम आगे पढ़ेंगे। तो चलिए सबसे पहले और चीज़ देख लेते हैं इनके बारे में कि रीतिकालीन जो अन्य कवि हुए हैं आपके संत कवि वो कौन से हैं। तो यहाँ पर गुरु तेग बहादुर आते हैं, फिर आनंद घन आते हैं, अक्षर अनन्य, हालांकि अक्षर अनन्य को आपने राम काव्य धारा के अंतर्गत भी पढ़ लिया था। यहाँ पर प्राणनाथ हैं, फिर देखिए धरणीदास, सहजोबाई, शिवदयाल और दयाबाई, ये लगभग बारह तेरह जो कवि हैं ये आते हैं आपके सारे के सारे संत काव्यधारा के अंतर्गत। तो ये थे जो प्रमुख संत काव्यधारा के कवि। अब हम इनके बारे में थोड़ी सी चीज़ें और जान लेते हैं जो इनके इनसे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें देखिए जगजीवन दास की। तो जगजीवन दास को जानने से पहले इसमें और चीज़ देख लेते हैं कि जो भक्तिकालीन निर्गुण और सरगुण मार्गों की परंपरा को आगे बढ़ाने वाले हुए, उसमें जैसे पहले भी हमने कहा था कि यारी साहब हुए, दरिया साहब, पलटू साहब, जगजीवन वगैरह वगैरह, जैसे तुलसी साहब हो गए, शिवनारायण, ये जो सारे आते हैं इनको भी हम किसके अंतर्गत लेते हैं, जो रीतित्र काव्य है उसके अंतर्गत लेते हैं। और रीतित्र काव्यों को इन कवियों ने समृद्ध किया है संत काव्य धारा के रूप में। तो यहाँ पर अगर यारी साहब की बात करें तो यारी साहब का जो वास्तविक नाम था देखिए वो यार मोहम्मद था। यहाँ पर हालांकि मैंने उस चीज़ को नहीं रखा है क्योंकि ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं थे, लेकिन फिर भी आपको मैं ऐसे बता देता हूँ कि जो यार मोहम्मद थे ये बाबरी संप्रदाय के संत थे, ठीक है। फिर जो यहाँ पर जगजीवन दास हैं देखिए बहुत ज़्यादा थोड़े से महत्वपूर्ण हैं क्योंकि जगजीवन दास एक तो ये दादू दयाल के शिष्य थे, तो दादू दयाल ने दादू पंथ की स्थापना की थी इन्होंने, और लेकिन इन्होंने उस पंथ में रहकर ही इन्होंने अपना एक अलग संप्रदाय चलाया था जिसको नाम दिया गया था, क्या नाम दिया था देखिए, सतनामी या सत्यनामी संप्रदाय। तो इसका प्रवर्तन इन्होंने किया था। और इस संप्रदाय की प्रधान गद्दी जो कहाँ है, बाराबंकी जिले के कोटवा नामक स्थान पर बनी है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि सतनामी संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया और इसकी गद्दी कहाँ पर स्थित है। तो इसकी जो प्रधान गद्दी है देखिए वो बाराबंकी जिले के कोटवा नामक स्थान पर स्थित है। अगर हम जगजीवन दास के शिष्यों की बात करें तो देखिए इसमें गोविंद साहब, भीखा साहब और पलटू साहब इनके प्रमुख शिष्यों में माने जाते हैं। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं आपके जगजीवन दास जी के संबंध में। तो जगजीवन दास ने इनकी जो रचनाएं हैं ये हम पीछे पहले ही discuss कर चुके हैं कि इन्होंने कौन-कौन सी रचनाएं रची हैं और इनसे संबंधित जो चीज़ें महत्वपूर्ण थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। आगे है देखिए दूसरे जो महत्वपूर्ण कवि हैं इसमें ये हैं चरण दास, और इन्होंने जो चरणदासी संप्रदाय का प्रवर्तन किया था। तो देखिए इनके नाम से ही ज़्यादा इसमें उलझने की बात नहीं है क्योंकि चरणदास है तो चरणदासी संप्रदाय का प्रवर्तन इन्होंने किया है और ये अपना गुरु मानते थे शुकदेव मुनि को। तो देखिए किसको इन्होंने अपना गुरु माना है, शुकदेव मुनि को ये अपना गुरु मानते थे। और इनके बावन शिष्यों ने इनके संप्रदाय की बावन शाखाएं स्थापित की। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि किस संप्रदाय की बावन शाखाएं स्थापित की गई थीं, तो इसका सही सा उत्तर होगा चरणदासी संप्रदाय। तो हो सकता है आपको अलग-अलग संप्रदाय दे दिए जाएं, चाहे जगजीवन दास का सतनामी दिए दिए दिया जाए या फिर आपका चरणदासी, फिर राधा स्वामी सत्संग दे दी जाए या साहब पंथ। तो ये चीज़ें भी आ सकती हैं परीक्षा में, इस तरीके से पूछा जा सकता है। कई बार पूछा भी गया है प्रश्न इस तरीके से, तो आपको इस तरीके के प्रश्नों के लिए भी तैयार रहने की ज़रूरत है। आगे है देखिए शिवन शिव नारायणी संप्रदाय का प्रवर्तन शिव नारायण ने किया है। तो ये भी महत्वपूर्ण चीज़ है कि आपका जो शिव नारायणी संप्रदाय था उसका प्रवर्तन किसने किया, शिव नारायण ने किया। इन्हीं के नाम से ही इन्होंने अपना संप्रदाय चलाया था और इनके गुरु दुखहरण दास थे। तो दुखहरण दास कौन है ये हम आगे पढ़ेंगे इनके बारे में विस्तार से।
तो तुलसी साहब अगले जो कवि हुए थे, देखिए इनका जो महत्वपूर्ण या इनका जो वास्तविक नाम है, देखिए इनका श्यामराव वास्तविक नाम था। तो यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है कि तुलसी साहब का वास्तविक नाम श्यामराव था, तो वो यहाँ से मिट गया है, आप उसको करेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, शिवदयाल ने राधा स्वामी सत्संग का प्रवर्तन किया है। तो राधा स्वामी आपने भी देखा होगा, आपके आसपास राधा स्वामी सत्संग कई बार लगता भी रहता होगा, जाते भी होंगे कुछ लोग सत्संग में। तो इसका जो संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया था, ये किया था शिवदयाल ने। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें थी रीतिकालीन संत काव्यधारा के अंतर्गत आने वाले कवियों के संबंध में, और जो जो चीज़ें भी थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। और इसके अलावा जो रचनाएं हैं वो हम पहले देख चुके हैं, आप चाहे तो वीडियो को पीछे करके पॉज करके उनको उतार सकते हैं। अगर आपने इस तरीके से नहीं उतारना है, पीडीएफ चाहिए होगी तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़िए, वहाँ पर जो भी चीज़ हम यहाँ पर आपको पढ़ा रहे हैं इसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। और साथ ही साथ टेलीग्राम में हम इसका क्विज़ भी करते हैं, जो भी हम पढ़ाते हैं, तो आप चाहें तो वो क्विज़ भी दे सकते हैं टेलीग्राम में। चलिए अब हम देख लेते हैं रीतिकालीन जो अन्य दूसरे जो सूफी कवि हुए हैं भक्ति काव्य के अंतर्गत वो कौन-कौन से हैं ये जान लेते हैं। तो देखिए इसमें सबसे पहला जो नाम आता है शेख निसार का। इनका जो वास्तविक नाम था देखिए ये था गुलाम अशरफ, ठीक है। तो गुलाम अशरफ ने क्या किया कि ये मुगल बादशाह असफुद्दौला के समकालीन माने जाते हैं और इन्होंने 1790 ईस्वी में अवधी भाषा में यूसुफ जुलेखा नाम से प्रेमाख्यानक काव्य लिखा था। तो देखा होगा आपने कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि यूसुफ जुलेखा किसकी कृति है या किस काव्यधारा के अंतर्गत आता है, तो ये रीतिकालीन सूफी काव्यधारा के अंतर्गत आने वाला प्रेमाख्यानक काव्य माना जाता है, ठीक है। यूसुफ जुलेखा और इसके जो रचनाकार है देखिए शेख निसार, या फिर कई बार इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि शेख निसार ना नाम देकर वहां पर आपको गुलाम अशरफ लिखा हुआ मिल सकता है। तो इसके लिए भी आपने तैयार रहना है कि यूसुफ जुलेखा या तो फिर शेख निसार की रचना है या फिर गुलाम अशरफ, दोनों चीज़ें क्या हैं, एक ही चीज़ें हैं, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए सूरदास। तो ये सूरदास कौन है, ये वो वाले सूरदास नहीं है जिन्होंने आपको जो भक्तिकालीन स्तंभ माना जाता है वो वाले सूरदास ना होकर ये आपके गुरदासपुर के सूरदास हैं। और इन्होंने सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में नल दमन नाम नामक सूफी प्रेमाख्यानक काव्य लिखा था। तो ये है आपके सूरदास, ठीक है। इसके पहले देखिए हमने दुखहरण दास को पढ़ा था कि दुखहरण दास जो है वो किसके गुरु थे, या दुखहरण दास किसके गुरु थे, ये थे शिव नारायण के गुरु, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, सोलह सौ उनहत्तर में पुहुपावती, जो पुहुपावती है शीर्षक से प्रेमाख्यानक काव्य रचना की और ये संत कवि मलूक दास के शिष्य थे। तो देखिए खुद ये किसके गुरु थे, शिव नारायण के, ठीक है। और वही शिव नारायण जिसने शिव नारायणी संप्रदाय का प्रवर्तन किया था, आपका जो आता है राम काव्यधारा के या संत काव्यधारा के अंतर्गत। लेकिन यहाँ पर जो दुख हरण दास हैं जिनका अन्य जो नाम है देखिए वास्तविक नाम जो है मन मनोहर है, वो क्या करते हैं, इन अपना गुरु मानते हैं ये संत कवि जो मलूक दास थे, ठीक है, उनके ये शिष्य थे। और इन्होंने जो पुहपुहावती शीर्षक से प्रेमाख्यानक काव्य सोलह सौ उनहत्तर में लिखा है। ये चीज़ इनके संबंध में महत्वपूर्ण है। अगर हम अन्य सूफी कवियों की बात करें देखिए इसमें केसी हैं, दामोदर हैं, हंस है, जनकुंज, चतुर्भुज दास, सेवाराम, जगजीवन दास, नागर, मुरलीदास और ये आपके रामदास इत्यादि हैं, ठीक है। तो ये जो तीन है देखिए लास्ट के, जगजीवन दास, मुरलीदास और रामदास, इन्होंने एक ही शीर्षक से रचना रची है और वो एक शीर्षक है उषा अनिरुद्ध। तो इनकी जो प्रमुख काव्यकृति है उनको शीर्षक इन तीनों ने क्या दिया है, एक ही दिया है, उषा अनिरुद्ध। बाकी जो ऊपर आपके दिख रहे होंगे आपको कि किस कवि ने कौन सी सूफी प्रेमाख्यानक काव्य रचना रची है रीतिकाल के अंतर्गत। अब हम देख लेते हैं आगे इसके बाद जो रीतिकालीन अन्य प्रवृत्तियों में अगला जो काव्य है देखिए वो है आपका राम काव्य, ठीक है। तो पहले तो आपका संत काव्य था, फिर सूफी काव्य हो गया और तीसरा जो है देखिए राम काव्य है। जो प्रमुख Ritikalin ram kavi हुए हैं देखिए इसमें दो तीन नाम आपको शरण वाले मिल जाएंगे। देखिए सबसे पहले जानकी रसिक शरण, फिर जनक राज किशोरी शरण, फिर जानकी शरण ओनली, फिर रामप्रिया शरण। तो ये चार नाम तो ऐसे ही हैं जिनको आपने याद रखने के लिए कुछ भी नहीं करना है, सिंपली इनका जो आखिर वाला नाम है वही याद रखना है कि अगर कहीं भी शरण दिख जाए आपको तो वो किसके अंतर्गत आएंगे, रीतिकालीन राम काव्य धारा के अंतर्गत आएंगे। तो ये वाला प्रश्न शायद जनक राज किशोरी शरण से पूछा गया था, इनको विकल्प में दे दिया गया था और प्रश्न इस तरीके से पूछा गया था कि दिए गए कवियों में से कौन सा कवि रीतिकालीन राम काव्य धारा के अंतर्गत आता है, तो उसका जो सही उत्तर था वो था जनकराज किशोरी शरण। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आपको इनके नाम पता होने चाहिए, इनकी रचनाएं उतनी महत्वपूर्ण नहीं है, सिंपली आपने याद रखना है कि कौन सा राम काव्य धारा का है, कौन कृष्ण का है, कौन सूफी है या फिर कौन अन्य है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रह सकती है। अगर हम बात करें देखिए कृपा निवास की, तो इन्होंने भवानी पचीसी, समय प्रबंध, माधुरी प्रकाश और जानकी सहस्त्रनाम ये रचनाएं इन्होंने रची हैं। फिर उसके बाद जो लाल दास हैं देखिए इन्होंने अवध विलास लिखी है। हालांकि अवध विलास के संबंध में हमने रीति आपका जो भक्तिकाल है राम काव्य धारा के अंतर्गत इसको पढ़ लिया था, लेकिन यहाँ पर जो रीतिकाल के आसपास इनका समय माना जाता है लगभग सत्रह सौ के आसपास या सत्रह सौ तैंतालीस के आसपास, ये एग्जैक्ट आप अभी मैं रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, अगर आपको मालूम है कि कब लिखा था इन्होंने तो आप मुझे वो चीज़ भी बता सकते हैं। आई थिंक सत्रह सौ तैंतालीस के आसपास इसका रचनाकाल है। नेक्स्ट देखिए कि विश्वनाथ सिंह, इनका जो आनंद रघुनंदन नाटक है देखिए ये कई कई विद्वान इसको मानते हैं कि ये क्या है, हिंदी का प्रथम नाटक है। ठीक है, तो इसकी रचना किसने की है, विश्वनाथ सिंह ने की है। और रामचंद्र की सवारी और रामायण, ये रचनाएं भी विश्वनाथ सिंह की प्रमुख रचनाएं हैं। अगला जो नाम है देखिए वो है नवल सिंह। इन्होंने रामचंद्र विलास, आला रामायण, अध्यात्म रामायण इत्यादि इत्यादि रचनाएं रची हैं। आप चाहें तो इसको भी पॉज करके देख सकते हैं। तो ये थे जो प्रमुख रीतिकालीन काव्य धारा के अंतर्गत आने वाले राम कवि थे, उनके बारे में महत्वपूर्ण चीज़ें। और इसमें से जो कृपा निवास हुए हैं देखिए इन्होंने क्या किया है, इन्होंने आपका जो 19वीं या 18वीं शती के अंतिम चरण में या 19वीं शती के प्रारंभिक दौर में क्या माना है कि जो रामायत सखी संप्रदाय का प्रवर्तन इन्होंने किया था। तो देखिए कौन सा संप्रदाय था, रामायत सखी संप्रदाय। ठीक है, तो इस संप्रदाय की इन्होंने स्थापना की थी। तो यहाँ पर रामायत पहले लिखना है और सखी आपने बाद में करना है कि रामायत सखी संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया था, ये कृपा निवास जी ने किया था 18वीं शती के अंतिम चरण में और 19वीं शती के प्रारंभिक समय में। ठीक है, इसके अलावा भी आपके जो रीतिकाल में आने वाले राम काव्यधारा के अंतर्गत आने वाले जो कवि हैं उनके बारे में आपको, आपके पास जो भी पुस्तक होगी थोड़ा सा चीज़ें पढ़ ली पढ़ लीजिएगा। जो जो प्रमुख थे वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। एक जो महत्वपूर्ण नाम आता है वो आता है प्रेम सखी, और ये पुरुष ना होकर क्या है, स्त्री है, और इनका नाम क्या है पूरा, जो वास्तविक नाम है इनका देखिए वो है बख्शी हंसराज श्रीवास्तव। ठीक है, तो ये नाम भी आपका किसके अंतर्गत आता है, जो राम काव्य आता है रीति काल का, उसमें इनको माना जाता है प्रेम सखी को। ठीक है, तो ये थे राम काव्य धारा के अंतर्गत आने वाले कवि। अब आखिरी जो कवि आएंगे इसमें रीतिकालीन अन्य प्रवृत्तियों और कवियों में देखिए वो है आपके Ritikalin krishan kavi या Ritikalin कृष्ण काव्य। तो देखिए रीतिकाल में जो कृष्ण काव्य है वो ज़्यादातर माना जाता है कि इन्होंने क्या किया है, प्रबंध और मुक्तक के रूप में अनेक कृष्ण काव्य रचे हैं। लेकिन जो रीतिकालीन कृष्ण काव्य को कवियों में कोई बड़ा नाम शामिल नहीं है, ये चीज़ भी सही है, क्योंकि जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं या महत्वपूर्ण नाम हैं वो हमें कृष्ण काव्य में देखने को नहीं मिलता है। फिर भी गुमान मिश्र, ब्रजवासी दास, नागरीदास, चाचा हित, वृंदावन इत्यादि ने जो कृष्ण काव्य रचा है, इन्होंने थोड़ी थोड़ी रचनाएं इसमें रची हैं। जैसे गुमान मिश्र का कृष्ण चंद्रिका हो गया था, और ये गुमान कवि के बारे में हमने पहले पढ़ लिया था कि जो रामचंद्रिका है किसकी, जो केशव दास ने लिखी थी, उसके उसमें इन्होंने लिखी थी गुमान मिश्र ने रचना। ठीक है, कौन सी रचना रची थी, रामचंद्रिका की, रामचंद्रिका के लिए, मतलब जिस तरीके से उसके मुकाबले इन्होंने ये रचना रची थी, जिस तरीके से केशव ने रामचरितमानस के मुकाबले में कौन सी रचना रची थी? रामचंद्रिका लिखी थी। और उसी को चैलेंज करने के लिए गुमान मिश्र ने कौन सी रचना रची आगे? कृष्ण चंद्रिका रची थी 1781 में। ठीक है, तो ये नाम इसमें प्रमुखता से लिया जाता है रीतिकालीन कृष्ण काव्य में। और ब्रजवासी दास की जो रचना है देखिए ब्रजविलास, ये इन्होंने सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में लिखी थी। तो महत्वपूर्ण नाम यही आते हैं इसके अंतर्गत। और जो डॉक्टर नगेंद्र हैं देखिए वो क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि जीवन की ऐतिहासिकता से घबराने वाले धर्म भीरु रीति कवियों को राधा कृष्ण का अनुराग आश्वासन देता था। तो ये कथन बहुत महत्वपूर्ण कथन है, हो सकता है पूछा जाए कि ये किसका कथन है, तो ये कहा था डॉक्टर नगेंद्र ने किसके संबंध में, आपके जो रीतिकालीन कृष्ण कवि थे उनके संबंध में, कि जीवन की ऐतिहासिकता से घबराने वाले जो धर्मवीर हुए हैं वो रीति कवियों को राधा कृष्ण का अनुराग आश्वासन उनको देता था। ठीक है, तो ये चीज़ है डॉक्टर नगेंद्र का प्रमुख कथन है। तो ये थे रीतिकालीन अन्य जो प्रवृत्तियां और अन्य जो कवि थे। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए या कई बार इनसे प्रश्न बनने की संभावना रहती है, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला लेक्चर है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।